हेलो स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक है development of embryo and life cycle in Selaginella. Students, previous lecture में हमने बात की थी कि Selaginella में फीमेल गैमेटोफाइट या मादा युग्मोद्भिद का डेवलपमेंट किस प्रकार से होता है, साथ ही साथ मेल गैमेट और फीमेल गैमेट के फ्यूजन से जाइगोट या ऊस्पोर का निर्माण किस प्रकार से होता है। और जैसे ही हमारे जाइगोट या ऊस्पोर का निर्माण होता है, सेल डिप्लॉयड हो जाती है, means two N number of chromosomes present होते हैं और बीजाणुद्भिद अवस्था का प्रारंभ हो जाता है। तो आज के लेक्चर में हम बात करेंगे कि इस ऊस्पोर या जाइगोस्पोर से Embryo या भ्रूण का डेवलपमेंट किस प्रकार से होता है, साथ ही साथ Selaginella में लाइफ साइकिल में स्पोरोफिटिक स्टेज के बाद गैमेटोफिटिक स्टेज और गैमेटोफिटिक स्टेज के बाद स्पोरोफिटिक स्टेज किस प्रकार से आती है, इस जीवन चक्र के बारे में आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं Embryo development की, मीन्स यंग स्पोरोफाइट का डेवलपमेंट एक ऊस्पोर या जाइगोट से किस तरीके से होता है। Oospore is the initial stage of sporophytic generation. बीजाणुद्भिद अवस्था हमारे Selaginella का जीवन चक्र का मुख्य भाग है। स्पोरोफिटिक स्टेज में हमारे two N number of chromosomes होते हैं। तो जैसे ही मेल गैमेट और फीमेल गैमेट फर्टिलाइजेशन या निषेचन की प्रक्रिया के बाद यूनाइट होते हैं तो ऊस्पोर बनता है। वो हमारी स्पोरोफिटिक स्टेज या बीजाणुद्भिद अवस्था की इनिशियल स्टेज या प्रारंभिक अवस्था होती है। During development of the embryo, the oospore first divides by a transverse division. Oospore में सबसे पहले एक ट्रांसवर्स डिवीजन होता है, जिसके परिणाम स्वरूप अपर सस्पेंसर इनिशियल या एपिबेसल सेल बनती है और लोअर Embryo इनिशियल या हाइपोबेसल सेल बनती है। तो एक जो ऊस्पोर है इसके अंदर फर्स्ट डिवीजन हमेशा ट्रांसवर्स डिवीजन होगा और ऊपर की जो कोशिका है उसे हम सस्पेंसर इनिशियल या एपिबेसल सेल कहते हैं और नीचे की जो हाइपोबेसल सेल है उसे हम Embryo इनिशियल कहते हैं। The suspensor initial further divides in all directions. अब जो ऊपर वाली कोशिका है वो हर प्लेन में डिवाइड करती है, मींस एंटीक्लाइनल और पेरिक्लाइनल डिवीजन होते हैं और बहुत सारी कोशिकाओं का एक ग्रुप बन जाता है और एक मल्टी सेलुलर सस्पेंसर का निर्माण होता है। तो जो ऊपर की कोशिका है वो हमारी एक मल्टी सेलुलर सस्पेंसर बनाती है और ये जो सस्पेंसर है ये Embryo के अंदर धसा रहता है, मतलब Embryo को डेवलप करने के लिए गैमेटोफाइट, जो फीमेल गैमेटोफाइट है उसके अंदर धसा रहता है और वहाँ से फूड को एब्जॉर्ब करता है ताकि Embryo या भ्रूण का फर्दर डेवलपमेंट हो सके। तो ऊस्पोर जो हमारा जाइगोट है, मीन्स निषेचन की प्रक्रिया के बाद जो फर्स्ट डिप्लॉयड कोशिका बनती है उसमें पहला विभाजन ट्रांसवर्स डिवीजन हुआ। ऊपर की कोशिका जो एपिबेसल सेल है उसे हम सस्पेंसर इनिशियल कहते हैं। ये इसके अंदर बहुत सारे हर प्लेन में डिवीजन होंगे और एक मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बन जाता है जिसे हम सस्पेंसर कहते हैं। इस सस्पेंसर का जो मुख्य काम है वो फूड का एब्जॉर्प्शन करना है। अब ये जो फूड है वो हमारी जो गैमेटोफाइट है, मीन्स फीमेल गैमेटोफाइट या मादा युग्मोद्भिद है, उससे लिया जाता है और इसका जो यूज़ है वो Embryo या भ्रूण के डेवलपमेंट में किया जाता है। The Embryo initial, अब जो नीचे वाली कोशिका है Embryo इनिशियल, ये इसके अंदर टू वर्टिकल डिविजन्स होते हैं at right angle to each other, means पहला डिवीजन ट्रांसवर्स डिवीजन, दूसरा वर्टिकल। तो एक दूसरे से राइट एंगल पे जब डिवीजन होते हैं तो चार कोशिकाएं बन जाती है। ऊपर वाली कोशिकाओं के विभाजन से तो सस्पेंसर बन गया था। अब जो नीचे वाली जो हमारी हाइपोबेसल सेल थी उसके अंदर दो वर्टिकल डिवीजन हुए एक दूसरे से राइट एंगल पे, जिसकी वजह से एक क्वाड्रेंट बनता है चार कोशिकाओं का। One of these four cells divides by an oblique wall forming a shoot initial. अब ये जो चार कोशिकाएं हैं इनमें से एक जो कोशिका है उसके अंदर एक ओब्लिक वॉल के थ्रू एक अलग सेल बनती है जिसे हम शूट इनिशियल कहते हैं। Now the cells except the shoot initial, अब इस शूट इनिशियल को छोड़कर बाकी की जो कोशिकाएं हैं इनके अंदर ट्रांसवर्स डिवीजन होते हैं और चार चार कोशिकाओं की दो परतें बन जाती हैं। The cell except the shoot initial divide sporophyte transversely forming two tiers of four cells each. Later on, by further divisions, it forms a multicellular structure which gets differentiated into foot, rhizophore, stem and cotyledons. तो जो नीचे की कोशिका है हाइपोबेसल कोशिका, सबसे पहले इसके अंदर दो वर्टिकल डिवीजन होंगे एक दूसरे के राइट एंगल पे, जिससे चार कोशिकाएं बनेगी। अब ये जो चार कोशिकाएं हैं इनमें से एक कोशिका के अंदर ऑब्लिक वॉल बनती है और एक शूट इनिशियल बनती है।
बाकी की जो कोशिकाएं हैं एक्सेप्ट शूट इनिशियल, उसके अंदर ट्रांसवर्स डिवीजन होकर के चार चार कोशिकाओं के दो परतें या दो टीयर्स बन जाते हैं और बाद में इनके अंदर बहुत सारे डिविजन्स होते हैं हर प्लेन में और एक मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बन जाता है। और उस मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर में कुछ कोशिकाएं फुट का निर्माण करती हैं, कुछ राइजोफोर का, कुछ से स्टेम डेवलप होता है और कुछ कोशिकाएं कॉटिलिडन्स के अंदर डेवलप हो जाती हैं। यहाँ हम डायग्राम में क्लियरली देख सकते हैं। सबसे पहले सिंगल सेल्ड ऊस्पोर या जाइगोट जो कि डिप्लॉयड है, इसके अंदर पहला ट्रांसवर्स डिवीजन हुआ ऊपर की ओर सस्पेंसर इनिशियल और नीचे Embryo इनिशियल का निर्माण होता है। सस्पेंसर इनिशियल के अंदर हर प्लेन में डिवीजन होते हैं और ये एक मल्टी सेलुलर सस्पेंसर बनाती है। ये जो सस्पेंसर है वो हमारे फीमेल गैमेटोफाइट में धंसा रहता है और फीमेल गैमेटोफाइट से फूड एब्जॉर्ब करने का काम करता है। अब जो नीचे की कोशिका है मीन्स जो हाइपोबेसल सेल थी उसके अंदर डिविजन्स होते हैं और ये सबसे पहले दो वर्टिकल डिविजन्स होंगे एक दूसरे के राइट एंगल पर, तो चार कोशिकाएं बन जाएंगी। उससे एक जो हमारा सेल है वो बनती है शूट इनिशियल। उसके अलावा बाकी की कोशिकाएं हैं जिसके अंदर ये हुआ हमारा शूट इनिशियल। बाकी कोशिकाओं के अंदर हर प्लेन में डिवीजन होता है और एक मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बन जाता है। इस मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर में कुछ कोशिकाएं फुट का निर्माण करती हैं, कुछ से कॉटिलिडन्स बनते हैं और कुछ कोशिकाएं राइजोफोर का निर्माण करती हैं। इस तरीके से हमारा जो Embryo है वो फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर ही सिचुएटेड होता है। और ये जो फीमेल गैमेटोफाइट है इसके अंदर आर्चिगोनियम है जिसके अंदर फर्टिलाइजेशन के बाद Embryo हमारे नर युग्मोद्भिद पर पूरी तरीके से डिपेंड होता है। इस स्ट्रक्चर में हम देख सकते हैं ये एक फीमेल गैमेटोफाइट है जो कि ज़मीन पर गिरने के बाद उसमें राइजॉइड्स डेवलप हो गए थे और ये जो फीमेल गैमेटोफाइट है उसके अंदर बीच में सेंटर में Embryo या भ्रूण का निर्माण हो जाता है। In some species of Selaginella, जैसे कि Selaginella rupestris, the mega gametophyte are never shed from the megasporangium and remain on the strobilus. Selaginella rupestris के अंदर क्या होता है कि जो हमारा Selaginella का मेन स्पोरोफिटिक प्लांट है, सबसे पहले जो बीजाणुद्भिद पौधा था जिसके अंदर मेगास्पोरेंजियम या गुरु बीजाणुधानी बनती है जिसमें मेगास्पोर या गुरु बीजाणु बने थे, वो गुरु बीजाणु हमारे बीजाणुद्भिद पौधे से ही अलग नहीं होते हैं, वहीं पर ही रहते हैं। मीन्स गुरु बीजाणुधानी अभी मेन हमारा जो पेरेंट स्पोरोफाइट है उसके अंदर ही लगा हुआ है।
इसके अंदर इस मेगास्पोर का डेवलपमेंट फीमेल गैमेटोफाइट या मादा युग्मोद्भिद में हो गया, तब भी ये हमारे स्पोरोफिटिक प्लांट से अलग नहीं हुआ। इसके बाद इसके अंदर आर्चिगोनियम का डेवलपमेंट हुआ, साथ ही साथ इसके अंदर फर्टिलाइजेशन या निषेचन के बाद जो Embryo बनता है वो भी हमारे पेरेंट स्पोरोफाइट प्लांट के ऊपर ही बन जाता है। तो इस तरीके से एक बीजाणुद्भिद अवस्था के अंदर ही दूसरी बीजाणुद्भिद अवस्था प्रारंभ भी हो जाती है। The oospore complete its development within the megasporangium, और जो ऊस्पोर का डेवलपमेंट है वो मेगास्पोरेंजियम या गुरु बीजाणुधानी के अंदर ही हो गया। And the young embryo grows into a seedling, develop primary root and then fall off the ground. Means एक पूरी की पूरी गैमेटोफिटिक जनरेशन हमारे स्पोरोफाइट पर डिपेंड करी, नेक्स्ट स्पोरोफिटिक जो जनरेशन है वो भी डेवलप हो गई। उसके बाद जब यंग स्पोरोफाइट बना नया, उसके अंदर रूट डेवलप होने के बाद ये जो यंग स्पोरोफाइट है वो पुराने स्पोरोफाइट से शेड हो जाता है। अब इस तरीके से एक स्पोरोफाइट से बहुत सारे नए स्पोरोफाइट प्लांट बन जाते हैं जो इससे गिरने के बाद ग्राउंड पर नए बीजाणुद्भिद पौधे या नए Selaginella के अंदर डेवलप होते हैं। अब हम बात करते हैं Selaginella में Life cycle patterns के बारे में कि किस तरीके से Selaginella में बीजाणुद्भिद अवस्था और युग्मोद्भिद अवस्था ऑल्टर करती हैं। Selaginella is a sporophytic plant. Basically Selaginella की जो लाइफ साइकिल है उसके अंदर डोमिनेंट स्टेज होती है स्पोरोफिटिक स्टेज या बीजाणुद्भिद अवस्था, जो कि डिप्लॉयड होती है, and produces two different types of spores. इसके अंदर दो तरीके के स्पोर्स बनते हैं, माइक्रोस्पोर मीन्स लघु बीजाणु एंड मेगास्पोर मीन्स गुरु बीजाणु। In other words we may call it as heterosporous plant. ये एक विषम बीजाणु प्लांट या हेटेरोस्पोरस स्पीशीज है जिसके अंदर दो प्रकार के बीजाणु बनते हैं। These spores on germination produce male and female gametophytes respectively. Means microspore से मेल गैमेटोफाइट का निर्माण होता है और हमारा जो मेगास्पोर या गुरु बीजाणु है उससे फीमेल गैमेटोफाइट या मादा युग्मोद्भिद का डेवलपमेंट होता है।
Which in turn developing upon the strobilus of parent produce antherozoids and egg in antheridia and archegonia respectively. अब जो हमारा मेल गैमेटोफाइट है उसके अंदर male reproductive organs antherozoids develop होते हैं और जो फीमेल, अ, जो हमारा, अ, युग्मोद्भिद या फीमेल गैमेटोफाइट है उसके अंदर आर्चिगोनियम जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है उसके अंदर एग सेल का डेवलपमेंट होता है। इस तरीके से हमारे Selaginella में एक स्पोरोफाइट के अंदर गैमेटोफाइट प्लांट जिसके अंदर मेल और फीमेल गैमेट डेवलप होते हैं। These reproductive structures after fertilization produce zygote और ये मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूजन या फर्टिलाइजेशन से डिप्लॉयड जाइगोट का निर्माण होता है, which again on germination give rise to a sporophytic plant और दोबारा जब ये जर्मिनेट करते हैं तो स्पोरोफिटिक प्लांट बन जाता है। मीन्स अगर एक बीजाणुद्भिद पौधा है उसके अंदर बीजाणु जब बनते हैं वो अर्धसूत्री विभाजन या मियोसिस की प्रक्रिया के बाद बनते हैं, जिसकी वजह से जो डिप्लॉयड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हमारे स्पोरोफाइट में हैं वो गैमेटोफिटिक स्टेज में एंटर कर जाते हैं, क्योंकि अर्धसूत्री विभाजन के बाद हमारे क्रोमोसोम्स का नंबर हैप्लॉइड हो जाता है और ये जो हैप्लॉइड नंबर है गैमेटोफाइट प्लांट बनाती हैं। ये गैमेटोफाइट मेल और फीमेल गैमेट प्रोड्यूस करते हैं और मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूजन से वापस स्पोरोफिटिक स्टेज या टू एन नंबर वाले सेल्स का निर्माण होता है। In this way the sporophytic and gametophytic generations alternate each other. Means इस तरीके से एक के बाद बीजाणुद्भिद अवस्था के बाद युग्मोद्भिद अवस्था और युग्मोद्भिद अवस्था के बाद वापस बीजाणुद्भिद अवस्था आ जाती है। Although the sporophytic phase is dominant over the gametophytic stage, और Selaginella में जो स्पोरोफिटिक स्टेज या बीजाणुद्भिद अवस्था है वो एक डोमिनेंट स्टेज है और कुछ प्लांट जैसे कि हमने अभी Selaginella रुपेस्ट्रिस में देखा, गैमेटोफिटिक स्टेज टोटली स्पोरोफाइट पर डिपेंड करती है। एक जनरेशन के बाद दूसरी स्पोरोफिटिक जनरेशन भी आ जाती है और वो उसी प्लांट पर लगे रहते हैं। सो, इस डायग्राम के अंदर स्टूडेंट्स हम देख सकते हैं कि किस तरीके से हमारा जो Selaginella है, मेन प्लांट बॉडी एक स्पोरोफाइट है जिसके अंदर two n number of chromosomes हैं। इसके अंदर रिप्रोडक्शन या जनन स्पोर्स के द्वारा होता है और ये जो स्पोर्स हैं स्ट्रोबिलस या कोन में लगे रहते हैं।
ये कोन हमारे मेगास्पोरेंजियम और माइक्रोस्पोरेंजियम से मिलकर बने हुए होते हैं। मेगास्पोरेंजियम जिसके अंदर मेगास्पोर या गुरु बीजाणु बनते हैं और माइक्रोस्पोरेंजियम मीन्स जिसके अंदर माइक्रोस्पोर या लघु बीजाणुओं का निर्माण होता है। और ये जो लघु बीजाणु है मियोसिस या अर्धसूत्री विभाजन की प्रक्रिया के बाद बनते हैं, इसीलिए ये हैप्लॉइड होते हैं। और जैसे ही हमारी ये जो स्पोर की कोशिका है हैप्लॉइड होती है, वैसे ही स्पोरोफिटिक स्टेज खत्म हो जाती है और गैमेटोफिटिक स्टेज या युग्मोद्भिद अवस्था प्रारंभ हो जाती है। अब ये जो माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर हैं, ये हैं हैप्लॉइड मीन्स गैमेटोफाइट हैं। इन दोनों से माइक्रोस्पोर से तो मेल गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट होगा और मेगास्पोर से फीमेल गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट होता है। मेल गैमेटोफाइट के अंदर स्पर्म यानी कि एंथ्रोजॉइड्स बनते हैं जो कि मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, और मेगास्पोर के अंदर आर्चिगोनियम बनते हैं और इन आर्चिगोनियम के अंदर एग सेल सिचुएटेड होती है। इस एग सेल और स्पर्म या एंथ्रोजॉइड के आपस में फ्यूजन से या फर्टिलाइजेशन या निषेचन की प्रक्रिया से जायगोट का निर्माण होता है और ये जो जायगोट है वो टू एन नंबर वाले क्रोमोसोम्स का होता है, मीन्स डिप्लॉयड होता है। और जैसे ही फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है और सेल हमारी जायगोट की जो सेल है वो डिप्लॉयड हो जाती है और स्पोरोफिटिक अवस्था आ जाती है। तो इस तरीके से स्पोरोफाइट के बाद गैमेटोफाइट और गैमेटोफाइट के बाद स्पोरोफिटिक स्टेज आ गई। और ये जो जायगोट है वो Embryo के अंदर डेवलप होता है और ये Embryo एक यंग स्पोरोफाइट में डेवलप होकर के नया प्लांट बना लेता है। तो इस तरीके से हमारा जो Selaginella है उसमें स्पोरोफिटिक और गैमेटोफिटिक आपस में ऑल्टरनेट करते हैं, मीन्स इसके अंदर एकांतर क्रम में युग्मोद्भिद अवस्था और बीजाणुद्भिद अवस्था पाई जाती है। ये इसका हम स्कीमेटिक लाइफ साइकिल देख सकते हैं। इसके अंदर Selaginella जो कि एक स्पोरोफाइट है, इसमें रिप्रोडक्शन के दो तरीके हो सकते हैं, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या फिर reproduction by spores. Vegetative reproduction में हमने पढ़ा था फ्रेगमेंटेशन मीन्स किसी भी प्लांट की कोई ब्रांच एक टुकड़े के रूप में या फ्रेगमेंट में के रूप में टूटकर अलग हो जाती है, वो एक अलग प्लांट को जन्म देती है।
डॉर्मेंट बड्स, इसके अंदर कुछ बड्स पाई जाती हैं जो एडवर्स कंडीशन में हमारे Selaginella प्लांट से टूटकर अलग हो जाती हैं और जैसे ही फेवरेबल कंडीशंस या सूटेबल कंडीशंस आती हैं वो एक नए प्लांट के रूप में डेवलप हो जाती हैं। इसी तरीके से बल्बिल्स और ट्यूबर्स भी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या कायिक जनन का एक प्रकार है हमारे Selaginella में। और दूसरा जो मुख्य तरीका है रिप्रोडक्शन का वो है स्पोर्स के द्वारा। हमारे Selaginella में स्ट्रोबिलस या कोन के अंदर दो प्रकार के स्पोर्स पाए जाते हैं, मेगास्पोर एंड माइक्रोस्पोर। मेगास्पोर और माइक्रोस्पोर हमारे मेगास्पोरेंजियम और माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर सिचुएटेड होते हैं, मीन्स गुरु बीजाणुधानी और लघु बीजाणुधानी में मेगास्पोर और माइक्रोस्पोर बनते हैं। जिन पत्तियों पर ये बीजाणुधानियाँ लगी रहती हैं उन्हें हम मेगास्पोरोफिल या माइक्रोस्पोरोफिल कहते हैं। चूँकि मियोसिस या अर्धसूत्री विभाजन की प्रक्रिया के बाद ये माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर बनते हैं, तो जैसे ही स्पोर बनते हैं स्पोरोफिटिक स्टेज एंड हो जाती है और गैमेटोफिटिक स्टेज स्टार्ट होती है। इनसे फीमेल गैमेटोफाइट और मेल गैमेटोफाइट डेवलप होते हैं, जिसके अंदर आर्चिगोनियम और एंथ्रीडियम के अंदर एग और एंथ्रोजॉइड्स बनते हैं। ये आपस में फर्टिलाइजेशन के बाद टू एन नंबर वाले क्रोमोसोम्स वाले जाइगोट का निर्माण करती हैं और ये जाइगोट Embryo में डेवलप होता है और ये Embryo यंग स्पोरोफाइट में डेवलप होकर दूसरी स्पोरोफाइट या हमारे मेन जो Selaginella का प्लांट है उसके अंदर कन्वर्ट हो जाता है। इस तरीके से हमारे Selaginella के अंदर लाइफ साइकिल में रिप्रोडक्शन होता है वेजिटेटिव तरीके से या स्पोर्स के द्वारा, और गैमेटोफाइट में जो रिप्रोडक्शन है वो आर्चिगोनियम या एंथ्रीडियम में बने हुए मेल गैमेट और फीमेल गैमेट के फ्यूजन के द्वारा होता है। सो स्टूडेंट्स, आज हमने बात की कि Selaginella में Life cycle pattern या जीवन चक्र किस प्रकार का है और एक Embryo के डेवलपमेंट से वापस एक यंग स्पोरोफाइट का डेवलपमेंट किस प्रकार से होता है। So this is all about today's lecture. Thank you.